भोपाल के हिन्दी भवन में अल्पसंख्यक महासम्मेलन का आयोजन किया गया। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर पार्टी का अल्पसंख्यक विभाग प्रदेश भर से यात्राएँ निकालेगा। इसका मकसद अल्पसंख्यकों को पार्टी से जोड़ना है, जिसमें कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अरुण यादव, नेता प्रतिपक्ष सत्यदेव कटारे, अल्पसंख्यक विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष खुर्शीद अहमद सैयद सहित कई कांग्रेस नेता मौजूद रहे। खुर्शीद अहमद सैयद ने कहा कि चौदह दिवसीय जन जागरण यात्रा राज्य के विभिन्न हिस्सों से गुजरेगी। इस दौरान केंद्र की संपर्क सरकार द्वारा अल्पसंख्यकों के लिए दस सालों में शुरू की गई योजनाओं की जानकारी अल्पसंख्यकों के साथ ही अन्य लोगों को भी दी जाएगी। उन्होंने कहा कि इस यात्रा के ज़रिए लोगों को पार्टी से जोड़ने का काम भी किया जाएगा। इस यात्रा के माध्यम से अल्पसंख्यकों को सरकार की योजनाओं का किस तरह से लाभ दिलवाया जाए, इसके लिए जागरूकता भी लाई जाएगी। जैन अल्पसंख्यकों को जोड़ने के लिए भी पार्टी विशेष जनसंपर्क अभियान चलाएगी। कांग्रेस अल्पसंख्यक विभाग के प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद सलीम ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि सम्मेलन के बाद प्रदेश अध्यक्ष अरुण यादव जन जागरण यात्रा को हरी झंडी दिखाएँगे। ये यात्रा प्रदेश भर के विभिन्न जिलों से होकर गुजरेगी और भाजपा की अल्पसंख्यक विरोधी नीतियों के साथ केंद्र की योजनाओं के बारे में जानकारी देगी।
प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अल्पसंख्यक विभाग का जन जागरण अभियान पूरे प्रदेश में आज से हम शुरुआत कर रहे हैं। पूरे मध्य प्रदेश के विभिन्न जिलों के अंदर वो यात्रा जाएगी और भारतीय जनता पार्टी की जो अल्पसंख्यक विरोधी नीति है उसको लेकर हमारा ये संघर्ष जारी रहेगा।
EMSTV के लिए कैमरा पर्सन डैनी खान के साथ नेहा यादव की रिपोर्ट।